हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। SSC MTS अप्रैल एग्जाम 2023 के लिए पहला मॉडल पेपर करेंगे और बिल्कुल नए एग्जाम पैटर्न पर आधारित है। 25 क्वेश्चन है इस मॉडल पेपर में जीके जीएस करंट अफेयर का, और यही रियल पेपर आएगा। बिल्कुल पेपर वाला प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। नया पैटर्न का मॉडल पेपर है तो पूरा एंड तक देखिएगा। सौ परसेंट अगर आपको सिलेक्शन लेना है mts हवलदार में तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए एक साथ जितने भी वीडियो देख रहे हैं, और सब्सक्राइब करने के तुरंत बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना रोजाना वीडियो देखने के लिए। तो चलिए मॉडल पेपर स्टार्ट किया जाए। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे मॉडल पेपर का, साथ साथ में आपको भी आंसर का कमेंट करना है, इससे आपकी तैयारी और अच्छी होगी। और जिन्होंने भी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, एक साथ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन दबा दीजिए और शेयर कर दीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? सभी के सभी लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के क्वेश्चन है। Which of the following is an example of an input device. देखिए इनमें से इनपुट डिवाइस कौन सा हो जाएगा, तो राइट आंसर होगा स्कैनर। स्कैनर क्या है, एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। स्पीकर, प्रोजेक्टर, प्रिंटर, ये तीनों क्या है, ये तीनों के तीनों आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, सभी को आंसर कमेंट करना है, सभी के आंसर चेक करूंगा। अगला क्वेश्चन, बार्टर लेन देन का अर्थ क्या होता है? द बार्टर ट्रांजैक्शन मीन, जो बार्टर लेन देन है इसका अर्थ होता है goods are exchange with goods, यानी कि वस्तुओं का आदान प्रदान को हम बार्टर लेन देन कहते हैं। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन थ्री को किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। सभी आंसर कमेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है जो ओजोन परत को समाप्त कर सकती है? Which of the following is a green house gas which can deplete the ozone layer. तो इनमें से एक गैस का नाम बताना है जो कि ग्रीन हाउस गैस है और ओजोन परत को समाप्त कर सकती है, तो ये है N two O. Right answer जिन्होंने भी ऑप्शन वन किया है कमेंट में उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अजात शत्रु किसके पुत्र थे? Ajatashatru was the son of, जो अजात शत्रु है ना ये दोस्तों बिंबिसार का पुत्र था, तो राइट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन थ्री किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर को किसके रूप में भी जाना जाता है? Rabindranath Tagore is also known as, इन्हें दोस्तों गुरुदेव के रूप में भी जाना जाता है। ऑप्शन थ्री जिन्होंने भी आंसर किया उनका आंसर सही होगा। 1913 में दोस्तों इन्हें इनकी पुस्तक गीतांजलि के लिए नोबेल प्राइज मिला था और ये नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय थे और साहित्य के क्षेत्र में इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का अगस्त 2018 को निधन हो गया। उन्होंने किस सन में पद्म विभूषण प्राप्त किया था? Former prime minister Atal Bihari Vajpayee passed away on August two thousand eighteen. He received Padma Vibhushan in the year of. तो इन्होंने पद्म विभूषण प्राप्त किया था 1992, 1992 में। राइट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन टू किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। बात कर लें दोस्तों, इन्होंने उन्नीस सौ बानवे में पद्म विभूषण की प्राप्ति की थी और 2015 में दोस्तों एनडीए की सरकार में इन्हें भारत रत्न भी मिला है, ठीक है। और अगस्त 2016 अगस्त 2018 को इनका निधन हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में पूछा है किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने भारत में डाक टिकट की शुरुआत की। सभी लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के क्वेश्चन है। Which British governor general introduced postage stamp in India? Postage stamp in India यानी कि डाक टिकट की शुरुआत की थी लॉर्ड डलहौजी ने। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा। जिन्होंने भी कमेंट किया ऑप्शन वन को उनका आंसर सही है। सभी आंसर कमेंट करते रहिए, सभी के आंसर चेक करूंगा। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवास दिवस हर साल कब मनाया जाता है? International migration day is observe every year on. तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास दिवस है ना, ये 18 दिसंबर को मनाते हैं हर साल। राइट आंसर ऑप्शन टू होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितना होता है? What is the tenure of the CAG of India? जो सीएजी होता है ना, उसका जो टेन्योर होता है वो छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो इनमें से वो होगा सिक्स ईयर्स और up to the age of sixty five years whichever is earlier, यानी कि छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो जाएगा वही सीएजी का कार्यकाल होता है। तो ऑप्शन थ्री राइट आंसर हो जाएगा। बात कर लें सीएजी की, जो सीएजी है ना कैग, इसका उल्लेख हमें मिलता है संविधान के अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन में। अगला क्वेश्चन देखिए, ताज एक्सप्रेस वे किन शहरों को आपस में जोड़ता है? Which cities connects the Taj expressway? Taj expressway ये आगरा और ग्रेटर नोएडा दो शहरों को आपस में जोड़ता है। ऑप्शन थ्री राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा की सतह पर कौन सा तत्व पाया जाता है? Which element is found on the surface of the moon? देखिए चंद्रमा की सतह पर जो तत्व पाया जाता है उसका नाम है टेंटलम। राइट आंसर जिन्होंने भी कमेंट ऑप्शन थ्री को किया है उनका आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन, समतल दर्पण में बनाई गई छवि वास्तविक होती है, यह कथन कैसा है? Image that is created in the plane mirror is virtual, statement is, ये स्टेटमेंट राइट यानी कि सत्य है, राइट आंसर ऑप्शन वन होगा। अगला क्वेश्चन, रात्रि दृष्टि उपकरणों में निम्न में से किस प्रकार की तरंग का उपयोग किया जाता है?
Which of the following types of waves are used in night vision equipment? रात्रि दृष्टि उपकरणों में जो है ना हम अवरक्त तरंगें यानी कि इंफ्रारेड वेव्स का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन थ्री जिन्होंने भी आंसर किया था उनका आंसर सही है। अगला क्वेश्चन, डुगोंग नामक समुद्री पशु जो विलुप्त होने के अति संवेदनशील है वह क्या है? इनमें से जो डुगोंग नामक एक समुद्री पशु है ना, ये दोस्तों विलुप्त होने के अति संवेदनशील है, ये एक मैमल्स यानी कि स्तनपायी है। तो राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि को जो कोका कोला की जो बोतल है ना उसमें कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? Which gas does the Coca Cola bottle contain? तो इसमें होती है C O two carbon dioxide. Option three right answer होगा। अगला क्वेश्चन, लेंस दो प्रकार के होते हैं, लेंस आर टू टाइप्स, कौन कौन से होते हैं वो बताना है। तो देखिए स्मॉल एंड लार्ज, छोटा बड़ा कोई भी प्रकार का कोई लेंस नहीं है। अभिसारी और अपसारी होता है, उत्तल और अवतल। तो अभिसारी अपसारी ये भी सही है, उत्तल अवतल ये क्या है, टाइप है लेंस के दो प्रकार। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option four both two and three. ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य है? Which of the following country is a member of SAARC? तो इनमें से बताना है हमें सार्क का सदस्य। तो मालदीव जो है वो सार्क का है सदस्य, तो राइट आंसर ऑप्शन टू होगा। बात कर लें सार्क की, तो दोस्तों सार्क के सात संस्थापक सदस्य देश बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका हैं। अफगानिस्तान 2007 में सार्क में शामिल हो गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन करें उससे पहले जिन्होंने भी अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो जितने भी मेरे प्यारे दोस्त वीडियो देख रहे हैं एक साथ लाइक बटन दबा दीजिए वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले, और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को सभी दोस्तों तक पहुंचाने के लिए। अगर आप रोजाना ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ऑल पे सेलेक्ट करके। अगला क्वेश्चन देखिए, एस्ट्रोनॉमी क्या है? एस्ट्रोनॉमी इज, एस्ट्रोनॉमी दोस्तों ब्रह्मांड में खगोलीय वस्तुओं का अध्ययन कहलाता है और आकाशीय पिंड का अध्ययन, ये दोनों क्या है, एस्ट्रोनॉमी में आते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा option four only one and two. अगला क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित का मिलान करना है आपको। तो दोस्तों एक तरफ यहाँ पे आविष्कारक हैं, किन किन का आविष्कार किया वो बताना है। तो देखिए जॉन गुटेनबर्ग की बात करें तो दोस्तों इन्होंने आविष्कार किया है प्रिंटिंग प्रेस का। इसके बाद अपने बात कर लेते हैं डब्ल्यू रोएंटजन की, तो इन्होंने आविष्कार किया दोस्तों एक्सरे किरणों का। और बाद में माइकल फेराडे की बात करें तो इन्होंने डायनेमो का आविष्कार किया है और ग्राहम बेल ने आविष्कार किया टेलीफोन का। तो राइट आंसर होगा option four A two B three C four D one. ठीक है, अगला क्वेश्चन, किस पशु के दूध में सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है? Which animal has the most protein in milk? तो सबसे ज़्यादा होता है भेड़, शीप के दूध में प्रोटीन। ऑप्शन वन राइट आंसर होगा। एक बार देख लेते हैं, सबसे ज़्यादा होता है भेड़ के दूध में प्रोटीन 6.57, फिर आता है गाय में 5.23, टू थ्री परसेंट, फिर भैंस में है 3.87% और लास्ट में है बकरी 2.38%। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सर विंस्टन चर्चिल ने ब्रिटिश शासन के दौरान किस देश का दौरा किया और उसे अफ्रीका का मोती कहा? Sir Winston Churchill visited which country during its year under British rule and called it's the pearl of Africa? तो ये इन्होंने दौरा किया था युगांडा का और इन्होंने अफ्रीका का मोती कहा था युगांडा का। ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। युगांडा देश के बारे में थोड़ा सा अपने विस्तार से समझते हैं। कैपिटल की बात करें युगांडा की तो कंपाला है और यहाँ की जो करेंसी का नाम है वो है युगांडा शिलिंग और यहाँ पे जो आधिकारिक भाषाएं बोली जाती हैं वो इंग्लिश और स्वाहिली बोली जाती है। राष्ट्रपति वर्तमान में योवेरी मुसेवेनी है और प्रधानमंत्री हैं अपोलो सिम्बाम्बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, सामूहिक रूप से बुध और शुक्र ग्रह के कितने चंद्रमा यानी कि उपग्रह हैं? Collectively how many moons do the planets Mercury and Venus have? मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एक बात कही थी कि दो ऐसे ग्रह हैं बुध और शुक्र जिनका आप कोई भी उपग्रह यानी कि चंद्रमा नहीं है, तो राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर परिषद की 48वीं बैठक 17 दिसंबर 2022 को किस स्थान पर आयोजित की गई? The forty eighth GST goods and services tax council meeting was held on seventy December 2022 from which place? तो ये आयोजित की गई नई दिल्ली में। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस प्रधानमंत्री का जन्म स्वतंत्र भारत में हुआ? Which of the following prime minister is born in independent India? तो नरेंद्र मोदी ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनका जन्म स्वतंत्र भारत में हुआ है। देखिए, नरेंद्र मोदी का जन्म 17 सितंबर 1950 भारतीय स्वतंत्रता के बाद पैदा होने वाले ये भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं। अन्य सभी पूर्व प्रधानमंत्री भारत की आज़ादी से पहले पैदा हुए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन आज का लास्ट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन होमवर्क क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको मैं नहीं बताऊंगा, इसका आंसर आपको बताना है कमेंट में। निम्नलिखित में से एनीमोमीटर द्वारा किसकी माप की जाती है? पहले ये हमने बहुत बार किया है, तो सभी को आंसर इसका राइट करना है। वीडियो में आपने कितना स्कोर किया वो भी बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।